इस कारिक्रम के नमन करता हैं श्री अशोप कुमार रतनलाल जैन, नूतन, गौतम, प्राजी, आधित्य, डॉक्टर सलोनी निरंजन, अरहन, आराध्य महता, उननचास बालचंद टेरस तारदेव रोड, मुंबई पुष्वा रविंद्र दोशे, श्री रविंद्र जी दोशे, श्री उजवल रविंद्र दोशे, वैशाली उजवल दोशे, सिध्धार्थ उजवल दोशे, प्रतिभाद दोशे, तनुजा शहा, रेश्मा शहा, पंधरपूर, जिला सोलापूर, महाराष्ट्र श्री दिगंबर जैन महिला शास्त्र सभा सुर्य नगर गाज्याबाद मानक चंद कमला देवी राकेश नीतो रिशव और आयोशी मुश्रफ बी एक्सोतेश सेठी कॉलनी जैपुर नमो सिद्धाणं नमो आयरियाणं नमो वज्जायाणं नमो लोई सवसाहूलं मोक्ष मार्गश्य नेतारं वेतारं कर्म भूब्रतां ग्यातारं विश्वतत्वानां वंदे तद गुन लब्दय पंच परमिस्ति भगवान की जैए संत शरोमनी आचार विद्या सागर जी महराज की जैए दिगंबर जैंधरु में तत्वार सूत्र का और भक्तामर स्थोत्र का सबसे ज़्यादा महत्तु माना जाता है आज भी हमारे देश की लाखों महलाएं बड़े बुड़ी माताएं बहने सब नित्य तत्वार सूत्र और भक्तामर स्थोत्र का पाठ करते के बाद भूजन करती हैं ये दो गरंत सरोमाने हैं पारस चैनल वालों के पास जब इससे संबंदित बहुत सारे समाचार आए तब उन्होंने निरने किया कि अब पाठशाला में तत्वार सूत्र भी प्रारंब होना चाहिए और ये प्रयास आज से जो तत्वार सूत्र प्रारंब हो रहा है आप सब की उनी भावना वो काफल है तो आज से अब हम तत्वार सूत्र कया सिक्षन इस पाठशाला में करेंगे लेकिन आप से भी एक निविदन है आपको क्या करना है? सबसे पहले एक पुस्तक लेके बैठना है तत्वार सूत्र पुस्तक घर में हो उसको लेके बैठें अगर आपके पास वो नहीं है ना तो पूजा की एक किताब लेके बैठ जाएं क्योंकि पूजा के हर किताब में तत्वार सूत्र जरूर होता है वो लेके बैठें साथ में एक कॉपी और एक पैन पैंसिल लेके बैठें ताकि जो विशय आपको कड़ा नया सुनने को मिले वो उसमें लिखें आपको और क्या करना है सबसे पहले तत्वार सूत्र का उच्चारण आपको शुद्ध करना है सुनते हैं तत्वार सूत्र का पाठ करने से एक उपवास का फल मिलता है लेकिन अगर उच्चारण और शुद्ध हो तो क्या होगा? क्या एक उबास का फल मिलेγα, कैसे मिलेगा, नहीं मिलेगा अगर आपका उच्चारण शुद्ध है फिर दूसरा काम आपको प्रतेक शब्द का अर्था आना चाहिए अगर अर्थ सोंज में नहीं आता तो उबास का फल मिलेगा, नहीं मिलेगा और फिर आप मुह से उच्चारण करें, मन से अर्थ लगाते लगाते हैं, अगर साथ साथ चलेंगे ना तब आपको जैसा लिखा है उस तरह आपको एक बार पाठ करने से एक उबास का फल मिलेगा तो आपको क्या करना? आपको पहली बात अपना उचारण शुद्द करना है प्रतेक शुद्द का अर्थ समझना है और मुक से उचारण जब भी करें अर्थ को साथ साथ लगाना है इसलिए एक कॉपी पैंसिल लेकर बैठ जाएए और अच्छी तरह से तत्वार सुत्र के अध्यन में अपना मन लगाईए हम कोशिश करेंगे कि प्रतेक शुद्द सरल से सरल भाषा में आपके समझ में आ जाए तो आईए अब तत्वार सुत्र गरंथ का आज प्रारम किया जाता है पंडी जी इस गरंथ का वास्विक नाम क्या है गरंथ का वास्विक नाम है तत्वार्थ इसका नाम हम तो सुनते हैं तत्वार्थ सूत्र वो क्यों नहीं आप कह रहे हैं तत्वार्थ नाम है वास्तव में लेकिन सूत्रों में लिखा गया इसलिए इसका नाम पढ़ा तत्वार्थ सूत्र इस गरंथ में जीव अजीव को लेके اور मुख्ष तक का वर्णन है इसलिए इसका नाम पढ़ा मुख्ष शास्त्र मुख्ष शास्त्र नाम कब से पढ़ा ये नहीं मालूम पड़ता इसके बारे में बड़े इत्यास कारों ने कोशिश की लेकिन जवाब नहीं दिया किसी ने हां मूल नाम इसका तत्वार्थ और सूत्र में होने के कारण तत्वार्थ सूत्र सूत्र किसे कहते हैं? देखने में छोटे हो और जिनके पेट में अर्थ बहुत भरा हो सूत्र इतना सा बोला और व्याख्या इतनी हो गई उन्हें कहते हैं सूत्र तो ये गरंथ तत्वार्थ लिखा गया सूत्रों में इसलिए इसका नाम पढ़ा तत्वार्थ सूत्र और मुख्ष तक का वर्णन होने के कारण मुख्ष शास्त। इस गरंथ के रचेता कौन है? इस करंथ के रचेता आचार उमा स्वामी महराज के जीवन का विशेश वर्णन कहीं पढ़ने को नहीं मिलता, कहीं भी देखने में नहीं आया। इतना जरूर सुनने में आता है के आचार उमा स्वामी महराज आचार कुंद कुंद महराज के पट शिष रहे। आचार कुंद कुंद का आचार उमा स्वामी महराज को मिला। इसलिए ये आचारे कुंद कुंद महराज के पटशिष कहलाते हैं उन्हों ने इस ग्रंध की रचना कि पंडिक जी इस ग्रंध की रचना कव POL ही आचारे उमासृमी महराज इतने निश्परही रहे, इतने निरविमानी और विनेशील रहे कि उन्होंने गरंथ के आदी या अंत में अपना नाम या अपना समय दिया ही नहीं बहुत से गरंथों में बाद में ये लिखना जाना प्रारम हुआ कि इस गरंथ की रचना कब हुई लेकिन तत्वार सूत्र के अंत में ये कहीं भी लिखा नहीं मिलता कि इस गरंथ की रचना कब हुई लेकिन जैसा अनुमान लगता है आचार कुंद कुंद के पट शिश्य होने के कारण आचार रुमा सौमी महराज ईशा की पहली या दूसरी शताबदी के आचारे रहे आचारे सो उनीस सो वर्ष होने के बाब जूद भी प्रतेक जैनी की जवान पर तत्वार सूत रहे और ये इसकी विशेश्ता है ये इसके विशे की महनता है जो लोग इसको आज सर्वसेश्ट गरंथों में गिनते है अन्डी जी इस ग्रंथी की रचना किस प्रसंद में की गई किम बदंथी ऐसे है कि ये द्वैपायन नाम का स्रावक था उसके घर उमापस्वामी महराज आहर के लिए पधारे उसने पढ़गान करके उनको आहर दिया स्रावक उस्तमे घर उके नहीं था जब महराज आहर लेके जाने लगे तो उन्होंने उस स्रावक के दरवाजे पर एक सूत्र लिखा हुआ पढ़गा दर्शन ग्यान चारित्राण मुक्ष मारगा सम्यक शब्द नहीं था आचारी रुके उमास्वामी महराज उन्होंने देखा और उन्होंने कहा अरे ये सूत्र तो अधूरा है उन्होंने फोरण उसके आगे सम्यक शब्द और जोड़ दिया हो गया सम्यक दर्शन ग्यान चारित्राण मुक्ष मारगा महराज बेहार करके जंगल पे चले गए जब वो द्वेपाइन नाम का सरावत आया तो उसने देखा कि मेरे सूत्र के आगे ये सम्यक शब्द किस ने बढ़ा दिया उसने अपनी पत्नी से पूच्चा ये सम्यक शब्द किस ने बढ़ाया पत्मी बड़ी फ्रसन्य थी उसने का आज एक बड़े अच्छे महाराज मारेया आज के लिए बढ़ा रे थे और उन्हों ने ये सम्मिक्षब्ट बढ़ा दिया है वेपाईन ने मैसुस किया सम्मिक्षब्ट बढ़ाना बिल्कुल उचित था और ये महाराज बड़े विद्वान मनीशी मालू पढ़ते हैं वे तोरंट जंगल में उन्हों महाराज के बास गया उनको नमस्तु किया और गोला महाराज आपने सूत्र के आगे सम्मिक्षब्ट बिल्कुल ठीक लगाया है लेकिल महाराज अब सम्मिक दर्शमें ग्यान चारित्राने मोक्षमारगे हैं मोक्षमारगा जो सूत्र वना इस सूत्र का बिस्ताद को करियें अर्थात क्या है मोक्षमार हम सबको बताने की कृपा करें तो इस प्रसंग को लेके आइप्यार महाराज ने फिर इस ग्रंत का पूरे की रशना की मोक्ष मारिक के नेता अर्थाज जो हितोप देशी है भेतारम कर्म भूब्रताम कर्म रूपी परवतों को नस्ट करने वाले अर्थाज जो वीतराग है ज्यातारम विश्व तत्वा नाम विश्व के समस्त तत्वों को जानने वाले अर्थाज जो सरवग्य है अर्थात जो हितूप देशी है जो वीतराग है और जो सरवग्य है ऐसे वीतराग सरवग्य और हितूप देशी ऐसे उन आरहंत भगवान उन सच्चे देव उन आक्त की में उन गुणों की वंदना प्राफ्ती, उन गुणों की प्राफ्ती के लिए मैं वंदना करता हूँ मंगला चरन कप करना चाहिए मंगला चरन आदी में, मध में और अंत में करना योग्य है कुछ विद्वान मानते हैं कि यह मंगलाचरण उमार स्वामी महाराज में नहीं लिखा लेकिन विचारने की बात है इस मंगलाचरण मुख्षमार के सनेतारं के ऊपर आचार समत्वत्र महाराज ने आत्मी मांसा लिखी अगर यह मंगलाचरण उम्गे सामने नहीं था तो उनने आत्मी मांसा क्यों लिखी दूसरी बात आचार समत्र भत्र महाराज को तो आचार उमास्वामी महाराज का पर्ट सिश्ण माना जाता है कि उनके मुख्यशिश्च यही थे, दोनों आचारियों के बीच में जागा समय भी नहीं है, तो जब उनके सामने ये मंगल आचारम उपलब नहीं था, तभी तो उन्होंने आप मीमान से लिखी, अकलंग स्वामी ने इनको आचारम स्वामी का मंगल चर्ण मानता हुआ अस्ट शती रिखी, और अस्ट शती के ऊपर आचार विद्यनत महराज ने अस्ट साफ्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष महाराज थे इसलिए उन्हों ने इस पर आप्ति मिमान सा लिखके ये बात इसपस्ट कर दी कि इस मंगलाचरण के लिखने वाले आच्या रुमा स्वामी महाराज यही है विच्जी शाब इस मंगलाचरण में किसको नमस्कार किया गया है जिसमें तीन गुण हैं वीतरागता, सरवगता और हितुम देशता ये तीनों गुण के बिना वो महान आप्त बना नहीं बन सकता इस पस्ट बात है सबसे पहले उन्होंने लिखा मुख्षमार्गे शनेतारं जो मुख्षमार के लेता है मुख्षमार्ग का लेता कौम बन सकता है मुख्षमार्ग का बताने वाला कौम हो सकता है जिसने सुए मुख्षमार्ग प्राप्त किया हो जो मुख्षमार्ग पर चला हो और जिसने मुख्षमार्ग की सिध्धी प्राप्त की हो आप्त सच्चे देव जो अरहन्त भगमान होते हुना उन्होंने बोक्षमार्ग को बताया बिमोक्षमार्ग पर चले और उन्होंने बोक्षमार्ग को प्राप्त किया तो बोक्षमार्गे शनेतारं जो बोक्षमार के नेता हैं उनको नमस्काल किया भे़तारव कर्म गुबरताम कर्दुरूपी पहाडों को जो नस्त करने वाले हैं अर्था जिनोंने चार घातिया कर्मों का नाश कर दिया है जब तक मुहनी कर्म का नाश ना हो, रागदेश से रहित ना हो जाए तब तक उनका जो प्रतिपादन या उनका जो प्रवशन या उबदेश है ना निस्पक्ष नहीं हो सकता इसलिए उसको नमस्कार किया है जो रागदेश से रहित हो जाने के कारण जिनका उदेश निश्पक्ष है, वास्तविक है, यथार्त है, सच्चा है इसलिए कर्वरूपी पहाणों को नस्ट करने वाले अर्थाथ चार धातिया कर्मों को नस्ट करने वाले जो है ऐसे उन भीतरा प्रभू को नमस्कार किया तीसरा ज्यातारों विश्व तत्वानाम जिसने विश्व के समस्त तत्वों को नहीं जाना जो सारे विश्व को अच्छी प्रकार नहीं जानता उसका वरणन या उसके वारा दिया गया राव उप्देश सार्व भूं को हो कैसे सकता जिसेंे सब कुछ जान लिया है इसके जानने से अब कुछ बाकी नहीं बचा ऐसा विक्ति अगर उड़ेश देता है तब हम मालेंगे यह उड़ेश वास्तों में ग्रहणिये है क्यों कि इनके ज़्जान से अब कुछ बचा नहीं उनके ज्यान में नरक भी दिखाई पड़ता है उनके ज्यान में स्वाट भी दिखाई पड़ता है उनके ज्यान में स्वेंगुरम और समुद्र भी दिखाई पड़ता है और उनके ज्यान में लौगांतिक देव भी दिखाई पड़ते हैं तो जिनके ज्यान में समस्त विश्व सारा लोग समस्त पदात इस पस जलगते हैं वो इतु सच्छा वक्ता हो सकता है। इसलिए केवल ज्यानी अर्थात ग्यातारं विश्वत अप्त्मानाम वीतराग भेतारं कर्म भूबरताम और हितोप देशी अर्थात मोक्षमागिश्वितारं ऐसे उन महान अरहंत परमेश्टी प्रभू की यहां बंदना की गई है। और उनकी बंदना करना ही उचित है क्योंकि वास्तम में ग्रंत की रचना उनके वचनों के आधार से ही हुई है। तत्वार सूत्र का प्रथम अध्याय के पहले सूत्र से अपढ़ाई प्रारंब होती है। सम्यक दर्शन अग्यान चारित्राणी मोक्ष मारगः फिर बोलो इसके वच्चारण में हमें किसको अध्यान देना, क्या ध्यान देना है। कुछ लोग कैसे बोलते हैं, सम्यक दर्शन अग्यान चारित्राणी मोक्ष मारगः ये गलत हो गया। चारित्राणी नहीं, चारित्राणी छोटी की मात्रा को छोटी की मात्रा बोलना है। अब जरा इसके अर्थ पे दृष्टी करें सूत्र सामने लिखा हुआ है सूत्र सरल है एक बात मैं कहना चाहूँगा सब लोग ये समझते हैं कि तत्वार सूत्र गरंत बहुत कड़ा है मैं कहता हूँ तत्वार सूत्र गरंत बहुत सरल है पर सरल कब है जब उसके सूत्र से आप उस एक-एक शब्द का अर्थ समझ ले अब ये सूत्र आपके सामनी है कितना सरल है सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक चारित्र इन तीनों की एक ता मोख्श का मारग है सूत्र कितना सरल है आप देखें सामने बोर्ट पे भी लिखा है आपकी किताब में भी लिखा है सम्यक दर्शन, सम्यक ज्यान, सम्यक चारित्र, चारित्राणी अर्थात ये तीनों मिलकर मुक्ष का मार्ग है आचार क्या कहना चाह रहे हैं अगर किसी को सम्यक दर्शन और सम्यक ज्यान हो गया चोथे गुणुस्तान में अभी मोक्षमार्ग नहीं हुआ किसी ने चारित्र को धारण कर लिया और सम्मेक दर्शन सम्मेक ज्यान नहीं हुआ तो भी मोक्षमार्ग नहीं है कोई बड़ा ज्यानी बन गया अच्छे प्रवचन देने लगा सम्यक दर्शन नहीं हुआ मोक्ष मार्गी नहीं है इसलिए आचार ने सोत्र बनाया सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक चारित ये तीनों मिलकर जहां ये तीनों है वह मोक्ष मार्ग है सम्यक दर्शन क्या होता है आपको हमने और भी कई बार पाट सालों में समझाया है देखें जड़ा ध्यान से सच्चे देव, सच्चे शास्त्र और सच्चे गुरू का स्वरूप समझना और यही सच्चे देव शास्त्र गुरू है ऐसा मानना इसका नाम सम्यक दर्शन है और तरह से समझे सातत्त नौप दार्थों का जो स्वरूप शास्त्रों में लिखा है यह यही है, इस प्रकार है, ऐसा मानना यह सम्यक दर्शन है सम्यक ग्यान सातत्तों का जैसा स्वरूप शास्त्रों में लिखा है उसको अच्छी प्रकार जानना अच्छी प्रकार से आत्मा का ग्यान करना सम्यक ग्यान है और पापों से बचना, शुबकार में प्रिवित्ती करना, आत्म सुरूप में रमण करना इसका नाम सम्यक चारित रहे अगर ये तीनों है तो मुक्षमार्ग है अगर तीनों मिलकर नहीं है तो मुक्षमार्ग नहीं है इससे ये बात भी इसपस्थ हो रही है कि मुक्षमार्ग प्रारंब कहां से माना जाए जहां सम्यक चारित्र हो और सम्यक दर्शन सहित हो तक्त्वार्थ सर्धानम सम्यक दर्शनम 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 कि शास्त में ऐसा ऐसा स्वरूप साथ तक्तों का लिखा है ये जो लिखा है सर्वग दिन ने कहा है सच्चे जो आचारी गुर्दियर है उन्होंने इसको लिखा है इसलिए ये सच्चा है साथ तक्तों का वास्तविक स्वरूप यही है ऐसा पक्का विश्वास हो जाना साथ तक्तों का यथार्थ स्वरूप यह है अन्य नहीं है इसी प्रकार है अन्य प्रकार नहीं है ऐसा पक्का सर्धान हो जाना जैसा सच्चे शास्त्रों में लिखा है इसका नाम सम्मिक दर्श पंडी जी हमें सात्तों ग्यान तो है, पर हमें सर्दान है, ये कैसे वाल पड़े? सर्दान का मतलब होता है अतुत विश्वास, शास्त में हमने पढ़ा, जिन तथ ग्यान तथ ग्याय प्र घमें, और अगर आपने मात्र जान लिया और अभी माना नहीं माना नहीं तो पर सद्धान का हुआ हुआ मात्र ज्यान ही तो रह गया सबसे पहले शास्त्र ज्यान होता है और शास्त्र ज्यान के अमुसार यदि आपकी मानिता बन जाती है तब सम्देक दर्शन होता है और सम्देक दर्शन होने पर आपका ज्यान फिर सम्देक ज्यान कहला था अतूत विश्वास होना चाहिए एक एक्जाम्बिल से समझाता हूँ मान लो अतूत विश्वास या सरद्धार किसे कहते हैं मान लो, कोई आपसे ये कहें, हरिया जी, ये potassium cyanide रखी है, थोड़ी सी इसे चक्के बता दो, हम आपको 5 लाख रुपे देते हैं, क्या आप खाना चाहोगे, नहीं, ऐसे कैसे खाना चाहेंगे, क्यों नहीं खाना चाहेंगे, इसके खाने से आग्मी मर जाता है, आपने आज त कैसे मानते हो, क्योंकि आपको विश्वास है, आपको सरधान है, अगर कोई विजली के तार पैसे, प्लास्टिक या रवर हटा दे, और आप से कहें, जरा इसको छू लेना, आप क्या बोलेंगे, नहीं, ये तो करंट मार देगा, हम मर जाएंगे, क्यों, आपने कभी ट्रा किया पहले, नहीं किया, तो विश्वास को बना लिया, क्योंकि ऐसा सुनते हैं, और देखा भी है, बिल्ली के करंट से लोग मर जाते हैं, तो इसे कहते हैं विश्वास, जिस समय आपको ये विश्वास हो जाए, ये आस्रव, ये बंद, ये आत्मा का मुक्सान करने वाले ह मैं इसे कैसे बचूँ, जब आपको ये विश्वास हो जाए, शरीर अलग, आत्मा अलग, तुम कौन हो, मैं दो वस्तू मिली हुई है, ये दिखने वाला जो है ये शरीर है, ये तो पुदगल है, और इसमें जो देखने वाला है ना, वह आत्मा है, इसे कहते हैं धेद वि ग्यान, अगर आपने इस शरीर को जीव मान लिया, तापका सद्धान ठीक महीं हुआ, आपने कहा दिखने वाला ये तो अजीव है, पुदगल है, और जो इसमें देखने वाला है, वो जीव है, मैं शरीर नहीं, मैं तो आत्मा जीव हूँ, तब कहते हैं सद्धान, एक इंसर हो गया, और अंग से मवाथ ठूपता था, उनको जाके देखने का मौका मिला, मैं उनके पास गया, सारे परिवार के लोगों ने, उनको एक अलग कमरे में रख दिया था, वोगे बदू माती थी पुरी, मैं उनके पास गया, और मैंने उनसे का भया, तुमारा तो क्य हाल हो रहा है, तो उन्होंने क्या उत्तर गिया, उन्होंने उत्तर गिया, क्यों, क्या उन्टी बात करते हो, यह हाल देरा नहीं, यह तो शरीर का है, मैं तो आत्मा हूँ, आत्मा को कभी कैंसर या कुछ भी होता है क्या, नहीं होता है इस कारिक्रम के नमन करता हैं श्री अशोप कुमार रतनलाल जैन, नूतन, गौतम, प्राजी, आधित्य, डॉक्टर सलोनी निरंजन, अरहन, आराध्य महिता, उननचास बालचंद टेरस तारदेव रोड, मुंबई पुष्वा रविंद्र दोशे, श्री रविंद्र जी दोशे, श्री उजवल रविंद्र दोशे, वैशाली उजवल दोशे, सिध्धार्थ उजवल दोशे, प्रतिभाद दोशे, तनुजा शहा, रेश्मा शहा, पंधरपूर, जिला सोलापूर, महाराष्ट्र श्री दिगंबर जैन महिला शास्त्र सभा सुर्य नगर गाज्याबाद मानक चंद कमला देवी राकेश नीतू रिशव और आयूशी मुश्रफ बी एक्सोतेश सेठी कॉलनी जैपुर झाल